उद्घाटन से पहले पुल के टूटने की ये तस्वीरें किशनगंज से आई हैं। किशनगंज के गोआबाड़ी गाँव में कंकई नदी की बरसाती धार में बन रहे नवनिर्मित पुल का पाया धंस गया और पुल एक तरफ झुक गया। करीब एक करोड़ बयालीस लाख रुपए की लागत से 26 मीटर स्पैन वाले इस पुल का निर्माण कराया गया था और इसका अभी अप्रोच नहीं बना था। अप्रोच बनने के बाद उसका कुछ दिनों में उद्घाटन होना था, लेकिन तीन दिन पहले पुल का पाया धंस गया, जिससे पुल को काफी नुकसान पहुँचा है और पुल एक तरफ झुक गया है। ऐसा नहीं है कि उद्घाटन से पहले बिहार में टूटने वाला ये पुल पहला पुल है। इससे पहले सत्तर घाट महासेतु के अप्रोच रोड पर बना छोटा पुल बाढ़ के पानी में बह गया था। बरसाती पानी में पुल टूटने ने विपक्ष को नीतीश सरकार को घेरने का मौका दे दिया है।
करोड़ों की लागत से पुल बनते हैं, उद्घाटन से पहले ही टूट जाते हैं या उद्घाटन वाले दिन टूट जाते हैं। ये नीतीश कुमार जी का विकास है। आप बताइए, करोड़ों का पुल जो निर्माणाधीन है, अभी आनन फानन जो है उद्घाटन पर उद्घाटन कर रहे हैं, उद्घाटन पर उद्घाटन कर रहे हैं।
तेजस्वी ने सीएम नीतीश कुमार को बिना काम पूरा हुए आईएसबीटी का उद्घाटन करने को लेकर घेरा, साथ ही उन्हें भ्रष्टाचार का भीष्म पितामह तक कह डाला।
आज मुख्यमंत्री जी आईएसबीटी का जो है उद्घाटन करने जा रहे हैं। मैं आपको बता दूँ, उसका जो है आईएसबीटी का 40-45 फीसदी ही केवल काम हुआ है और ये 40-45 फीसदी जो काम हुआ है इसी पे ये उद्घाटन कर रहे हैं। तो ये लगातार पुल पुलियों की घटनाएँ, कितने तटबंध, कितने डैम, कितना बराज टूट गया, रोड कट गए, टूट गए, पुल पुलियों की तो कोई संख्या नहीं है, महासेतु तक दह गए। इसलिए हम बार बार कहते हैं नीतीश कुमार जी भ्रष्टाचार के भीष्म पितामह हैं। किशनगंज में करोड़ों की लागत से पुल टूटा, लेकिन आप लोग देखेंगे किसी कॉन्ट्रैक्टर पे कार्रवाई की गई हो, किसी भी अधिकारी पे कार्रवाई की गई हो, या मंत्री ने, किसी ने, मुख्यमंत्री ने जिम्मेदारी ली हो या किसी पे तय की गई हो, कोई जाँच नहीं बैठता है। पूरी तरीके से भ्रष्टाचार लूट में ये नीतीश कुमार जी लिप्त हो चुके हैं। सुशील कुमार मोदी जी गरीबों का मजाक उड़ा रहे हैं। जो बेचारे किसान, मजदूर या नौजवान जो पढ़ाई के लिए, चिकित्सा के लिए।
पिछले कई दिनों से हो रही बारिश और नदी की धारा बदलने सहित 20 मीटर डायवर्जन को नहीं बांधने से पुल को नदी की धार से काफी नुकसान पहुँचा है। पुल पर आवाजाही शुरू होने से पुल टूटने के बाद कई गाँवों के हजारों की आबादी का संपर्क दूसरी तरफ से टूट गया है, क्योंकि ग्रामीण अप्रोच के बदले बाँस का पुल बनाकर इस पुल का उपयोग कर रहे थे। वहीं सूचना मिलने पर आरईओ विभाग की टीम ने जाँच भी की।
स्थानीय निवासियों का कहना है कि अगर कुछ दिनों पहले इसका अप्रोच बन गया होता और नदी की धारा बदलने पर डायवर्जन को बाँध दिया होता तो नुकसान नहीं होता।
ये अभी पिछले दिनों जो है एक बाढ़ आई थी, छोटी सी बाढ़ ही में, ये कनकई नदी की धारा को मुड़ने के कारण ये एक छोटी धार थी जिसमें नदी आकर के समा गई कनकई नदी, और उसके वजह से एक बड़ी मात्रा में यहाँ पर पानी का जो ह्यूज मात्रा में यहाँ आया और इस पुल को अपने साथ बहा ले गई गई। और चूँकि कहीं ना कहीं ये पुल के गुणवत्ता में भी अब जो है दिखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं ये कमी पाई गई है, जिसके वजह से पुल जो है इतना जल्दी ध्वस्त हो गया। एक्चुअल में यहाँ पे पाइल फाउंडेशन चाहिए था, लेकिन यहाँ राफ्ट फाउंडेशन से ब्रिज का निर्माण किया गया। तो ये कहीं ना कहीं ये विभागीय लापरवाही इसमें परिलक्षित होता है। दूसरी बात कि आज से एक माह पूर्व ही नदी डाइवर्ट होने की सूचना मैंने स्वयं आकर के निरीक्षण किया था कटाव स्थल का, और जाकर के देखा कि अब 100-200 मीटर ही दूर है, यदि अगर उस एरिया को काट दे तो नदी छोटी धार में मिल करके नदी डाइवर्ट हो जाएगी। मैंने इसकी सूचना जल संसाधन विभाग को दे दी, लेकिन जल संसाधन विभाग के जो अभिकर्त अभियंता है वह कान में तेल डाल करके सोते रहे, और जिसका नतीजा है कि ये पुल आज आपको ध्वस्त नजर आ रहा है।
आठ गाँव लोग आदमी फंसा हुआ है और छोटी बाढ़ आने से ही खातिर वो लोग इधर उधर का बंद हो गया है और खाने पीने के लिए भी परेशान लगा हुआ है आदमी, जाने आने का मार्केट बंद है और कैसे हम लोग जिएँगे, कैसे रहेंगे, आप लोग इस बात का कोई ध्यान नहीं दिया है और हम लोग वैसे का वैसे रह गए।
मतलब रास्ता आप लोग का बंद हो गया, पुल टूटने?
बंद हो गया जी, बिल्कुल बंद हो गया जी, बिल्कुल जाने आने का भी रास्ता बेबस्ता हो गया है और कहीं पे जाने का कोई लायक ही नहीं है।
वहीं पुल के बरसाती पानी में टूटने पर अधिकारी वही रटा रटाया जवाब दे रहे हैं।
अचानक जो बाढ़ जो आ गया है, पानी बहुत जो छोड़ दिया है और उस साइड में जो अभी मैं जा वो साइड पे जा रहा हूँ तो साइड पे जाने के बाद ही कुछ बोल पाऊँगा वहाँ।
जी तो सर जाँच में आए आप।
ठीक है ना? हाँ हाँ अभी जाँच पे आए हैं तो अभी जब ज़रा जा के देखेंगे तभी आपको हम बता पाएँगे क्या कारण है।
और और सर लोगों का कहना है जो इसमें मटेरियल जो है घटिया इस्तेमाल हुआ है जिस वजह से आज पुल धराशायी हो गया।
नहीं मटेरियल का तो अभी जब तक टेस्ट नहीं होगा तब तक क्या हम बता पाएँगे। जब तक वहाँ पे अभी साइट पे तो पहुँचे नहीं है अभी।
जी जी।
साइट पे अभी जा रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, जाके बात।
अगर अगर घटिया इस्तेमाल सम, सम,
हाँ तब तो फिर कार्रवाई होगी तब तब तो संभव एकदम हंड्रेड परसेंट कार्रवाई, घटिया इसमें मटेरियल पे तो कार्रवाई होना ही होना है।
इससे पहले जुलाई में बिहार के छपरा से सटे गोपालगंज में दो करोड़ की लागत से बना सत्तर घाट महासेतु का अप्रोच रोड पानी के दबाव से ध्वस्त हो गया था। ये पुल उद्घाटन के महज उनतीस दिन बाद ही पानी में बह गया। 16 जून को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए इस महासेतु का उद्घाटन किया था। सत्तर घाट पुल का अप्रोच रोड ध्वस्त होने को लेकर काफ़ी घमासान देखने को मिला था। किशनगंज से गौरव कुमार की रिपोर्ट, bihar Tak.